Hello everyone, welcome to Koshalli Academy. As you know that हाल ही में NEET 2021 का result आया है. और बहुत सारे बच्चों के marks अच्छे आया हैं and they are hoping for a college. ठीक है? और कुछ बच्चों के marks boundary पे आया हैं like 550 plus marks आया हैं, 560, 540 या category वाले बच्चे हैं तो 400, 420, 430 marks तो उन बच्चों के लिए इंपोर्टेंट है. और साथ ही लाश में बच्चों के लिए इंपोर्टेंट है जो NEET 2022 के लिए preparation कर रहे हैं. वो भी अभी से इस वीडियो को देखकर next year के लिए prepare कर सकते हैं. ठीक है? तो सबसे पहले तो हम बात करेंगे कि कॉलेड में कितने तरीके की seat होती हैं और क्या counseling की process के बारे में बात करेंगे. एंड साथ में we will also talk about the documents required for counseling. ठीक है? चलिए ये चीरे बात करेंगे. सबसे पहले तो मैं आपसे बात करूँ website के लिए. अभी तक जो हम website use करते थे वो NTA NEET की website use करते थे. अब जो website हमें use करनी है वो क्या use करनी है? mcc.nick.in इस website को हमें counseling के लिए use करना है. ध्यान से note कर लेना है आपको ये website mcc.nick.in ठीक है? बुक्समार्क्स करके रख लीजे ए वेबसाइट को ठीक है? जैसे ही आप ये website open करेंगे कुछ इस तरीके का page आपके सामने पर open होगा. ठीक है? उसमें आपको ये segment दिखाई देगा using medical counseling. आपको यहाँ पर click करना है. जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे, आपका एक next page open होगा. इन्होंने एक block यहाँ पर बना कर रख दिया, online counseling will be available soon. ठीक है? बहुत जल्द यहाँ पर चीड़े process update कर दी जाएगी, यहीं से आपको चीड़े श्टार्ट करने है, counseling की process. सारी process यहाँ पर update की जाएगी. ठीक है? अब बात करूँ मैं आपका कि college में कितने तरीके की seats होती हैं? ठीक है? तो हमारे पास दो तरीके की seats होती है किसी भी college में. ठीक है, seeds बताने से पहले, सबसे पहले मैं fee बता देता हूँ आपको, ठीक है, fees भी दो तरिके के होती है, एक तो refundable fees होती है, एक non-refundable fees होती है, ठीक है, refundable fees में मतलब क्या होती है, around 10,000 के आसपास होती है, fees आपका किसके लिए, government college के लिए, जब आपको college मिल जाता है, दिन आ refundable ही रहेगी, अब बात करते हैं, हम seat के लिए, ठीक है, दो types की seats होती है, हमारे पास, एक होता है, क्या आपके पास all India quota, और एक होता है, क्या आपके पास state quota, ठीक है, state quota में हमारे पास 85% seat होती है, और all India quota में हमारे पास 15% seat होती है, 15% seat होती है, means मान लिजे, जैसे 100 seat हैं किस college में तो उसमें 15 seat all India quota के round से भरी जाएंगी और 85 seat किसके बढ़ी जाएंगी आपका state quota से भरी जाएंगी means आपको पास जिस state का domicile है ठीक है यह तो थी कुछ seat वाली बात ठीक है अब बात करता हूँ step counseling के लिए कैसे होते हैं सबसे पहला step क्या होता है all India counseling ठीक है state counseling देन ऑल इंडिया कॉंसलिंग इसमें भी एक्चल में rounds होते हैं अल इंडिया कॉंसलिंग के लिए दो रौंस होते हैं और इस्टेक कॉंसलिंग के बाद एक मॉपप राउंड भी होता है तो इसमें सबसे पहले मैं आपको बता दूँ सबसे पहले आपका क्या अपडेट होगा वेबसाइट पे All India Consulting Round 1 प्रोसेस के लिए सारी चीज़े अपडेट होगी, ठीक है, All India Consulting प्रोसेस के लिए चीज़े अपडेट होगी, वहाँ पर आपको कॉलेज की लिस्ट वगएरा दिखा दी जाएंगी, ठीक है, अब आपको कॉलेज की लिस यहां पर आपको college ले लेना है यदि अगर हो सकता है कि आपको college मिल गया लेकिन आपको college नहीं लेना है ठीक है आपका कोई reason है बहुत सारे factor matter करते हैं ठीक है कि आपको आप होप कर रहे हैं कि आपको उससे अच्छा college मिल सकता है मान के चलिए आपके marks है 640 ठीक है और ये last कितना All India counseling round 1 जो फिल हुआ है कितने last 641 पे हुआ है means दो ही तीन marks का difference है means it's obvious है आपको next round में college कोई नो कोई college मिल ही जाएगा then आप यहाँ पर leave कर सकते हैं ठीक है फिर इसी के आसपास आपका सुरू होता है state counseling round 1 ठीक है यहाँ पर भी आपको same वही process होगी college की list आ जाएगी ठीक है आपको college की list state counseling के लिए दो पहले से ही पता होती है then आपको एक preference बना कर रख लेना है कि हमें कौन सो college पहले fill करना है कौन सो college बाद में fill करना है तो अब आपको देखना है यहाँ पर इस college को लेना है या नहीं लेना है अब हो सकता है कि आपको next counseling में और अच्छा college मिल जाए तो यह तो आपको marks देखके या previous year cutoffs देखके college के चीड़े पता चल जाएगी तो आप इसको भी leave कर सकते हैं आपको लगता है कि आपको round 2 में बहतर college मिल जाएगा तो इसी के round आपका चल हुआ क्या all India counseling round 2 अब सबसे ज़्यादा focus यहीं पर करना है all India counseling round 2 में यदि अगर आपको college लेना ही पड़ेगा आप उस college को leave नहीं कर सकते you may not leave ठीक है आप यदि अगर सोचते हैं कि यहाँ पर leave करके मैं state round में फिर से counseling अटेंड कर सकता हूँ तो ऐसा नहीं है यदि अगर आपको all India counseling round 2 में college लोट हो गया है तो ठीक है आपको बहुत सोच समझ कर यह all India counseling round 2 फिल करना है ठीक है यहाँ पर भी आप ट्रेंड कर सकते हैं मौप अप राउंड कॉलेज में ही होता है आपका state में उसके लिए अलग से notification आता है मौप अप राउंड में नीट allotment letter जो भी आपने डॉनलोड किया होगा नीट admit card फिर रखना है कि आपको rank letter एक मिलेगा आपको 10th और 12th की mark sheet साथ में आपको 11th की भी mark sheet रखनी है और क्या passport side picture रखनी है कितनी रखनी है passport side square चार से 5 picture रखनी है थीक है चार से 5 फोटोड आपको रखना ही रखना है अब यदि अगर आपने drop लिया है कुछ बच्चे एक साल के लिए drop लेते हैं मुझ दो साल के लिए कुछ तीन साल के लिए भी डॉप लेते हैं तो आपको ज ले जाईए और gap certificate बनवा कर आप रख सकते हैं ठीक है counseling स्टार्ट होने से पहले ही ठीक है then क्या लगेगा आपको school living certificate ठीक है यह भी आपको रखना है साथ में और क्या documents लगेंगे migration certificate लगेगा और क्या आधार card लगेगा domicile लगेगा ठीक है आप जिस state है उसी state के लिए निवास प्रमार्ट पत्र बोलते हैं इसको है ना domicile लगेगा आपको ठीक है और क्या लगेगा हाँ कुछ बच्चे reserve category के लिए है तो उनके लिए क्या लगेगा cast certificate और economical weaker section के लिए क्या लगेगा EWS के लिए EWS वाला certificate भी लगेगा ठीक है और क्या medical certificate medical certificate आप किसी भी government hospital में चले जाए है ना district hospital में चले जाए या जिस medical college में आप जा रहे हैं counseling के लिए documents लेके वहाँ पर भी बन सकता है आपके नस्दीक का जो भी होगा ठीक है चलिए तो medical certificate भी तो easily बन जाएगा तो यह सारे documents हमें पहले से रखना है अब साथ ही साथ यह documents की original तो हमें रखने ही रखने हैं साथ में इनकी कम से कम 2 से 3 Girocs करवा कर भी हमें रखना है और कोशिस कीजिए सारे documents से scan करके अपने साथ अपने mobile या Gmail पर भी रखें या drive पर डाल कर रखें हैं न क्योंकि आप मानली जापने शहर से बाहर हैं तो कहीं पर भी आपको documents की requirement पढ़ सकती है ठीक है यदि आपके आउसे scan copy है तो कहीं पर भी आपके फेवगरे में जाकर उनको print करवा सकते हैं ठीक है यह तो थी बात documents की ठीक है अब मैं उन बच्चों से बात करना चाहूंगा जिन बच्चों के marks अच्छे नहीं आये हैं hopefully जिन बच्चों के marks अच्छे आये हैं उनको अपना dream college मिल जाएं जिनके marks boundary पे हैं वो भी कहीं न कहीं सेट हो जाएं लेकिन बच्चों के marks अच्छे नहीं हैं उन्हें भी टेंशल नेने की जरुरत नहीं हैं ठीक है वो बच्चे अच्छे से prepare करें next year के लिए इस साल उन्होंने क्या क्या गलतियां की हैं ठीक है उन गलतियों को ह हमें सुधारना हैं और बहुत सारी बातें हैं तो यहां पर एक contact number दिया हुआ है और इस contact number पर हमसे contact कर सकते हैं हमारे experts आपकी counseling करेंगे यहां पर और बताएंगे कि आपने इस साल preparation कैसे की है उसमें आपने क्या क्या गलतिया की है तो next year के लिए preparation के लिए आपको कैसे prepare होना है किस step के accordingly क्या books use करनी है कैसे पढ़ना है क्या time schedule है यह सारी चीरिया आप हमारे expert से बात करके discuss कर सकते हैं contact number लिख लिजेगा 7529060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060606060 बच्चों को next year college मिल जाएगा बस हमें अपनी preparation पे focus करना है तो फिल हाल के लिए counseling के process में इतना ही आगे जैसे ही website पे update होता है then हम एक और वीडियो बनाएंगे की चीज़ें क्या-क्या process आगे के लिए रहेंगी ठीक है चलिए thank you so much मिलते हैं guys